So what is up guys, welcome back to the channel and the world of unpredictability that is pubg mobile esport. तो गाइस आज की वीडियो में हम यहाँ पर बात करने वाले हैं most awaited event of this year जो है हमारा PMPL South Asia Season 4 fall split. तो गाइस हमारा PMPL स्टार्ट हो चुका है। अगर मैं बात करूं साउथ एशिया रीजन की, जहां पर अगर बात करें नेपाल, पाकिस्तान, बांग्लादेश, मंगोलिया और ऑस्ट्रेलिया रीजन की टीम्स आपस में बैटल कर रही है। जिसका डे वन हमारा खत्म हुआ है लीग प्ले का। मैंने आपको सारी डिटेल्स दी थी कि लीग प्ले कितना ज्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे जो टीम्स अच्छा खेलेगी वही क्वालिफाई कर पाएगी अपने वीक वन के सुपर वीकेंड के लिए, और सुपर वीकेंड के जो पॉइंट्स है वो आपके फाइनल्स में जाने के लिए काउंट होने वाले हैं, वही रेस टू pmgc में जाने के लिए काउंट्स होने वाले हैं। और यहाँ पे अगर मैं बात करूँ, काफी सारी टीम्स ने बहुत अच्छा खेला है। आज की वीडियो में मैं वही सारी चीजें डिस्कस करने वाला हूँ एक एक करके, सारे रीजन से किसी किस टीम की परफॉर्मेंस थी डे वन में, प्लस हम Overall Standings की बात करेंगे, किल लीडर्स की बात करेंगे। गाइज इस वीडियो में बहुत कुछ होने वाला है रिलेटेड टू PMPL, तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना है और बहुत ज्यादा आपको मजा आने वाला है इस वीडियो के एंड तक। तो बढ़ते हैं अपने वीडियो की तरफ। वीडियो शुरू होने से पहले जैसे कि आप सभी को पता है हमारे बहुत ही जल्द होने वाले थर्टीन के सब्सक्राइबर्स, तो जल्दी से एक बार सब्सक्राइब कर दो चैनल को ऐसे PMPL अपडेट के लिए। और इस वीडियो पे हम एम टारगेट रखते हैं थाउजेंड लाइक का। तो गाइस देखते हैं आपकी किस तरीके की एक्साइटमेंट लेवल है, किस तरीके से आप भी PMPL देख रहे हो। एक बार कमेंट करके नीचे फन आपका कैसा मजा आ रहा है, आपको एक्साइटमेंट देखने में मजा आ रहा है, एक बार कमेंट करके जरूर बताना। तो गाइस अब बढ़ेंगे अपने वीडियो की तरफ। तो गाइस एक मोमेंट आपकी स्क्रीन के सामने आ रहा है यहाँ पे drs गेमिंग का। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं यहाँ पे drs गेमिंग की आपकी टीम के बारे में, जो नेपाल रीजन की टीम है। गाइस यहाँ पर drs गेमिंग डे वन में बहुत ही अलग लेवल का गेम प्ले हमको दिखाने को मिल रहा था, जो कि पिछले वाली drs से बिल्कुल डिफरेंट थी। अगर आपको याद हो सीजन थ्री पे जो आपको drs देखने को मिलती थी वो मोस्टली बहुत कम ऐसा होता था कि फाइट लेती थी। आप सभी को पता होगा लास्ट जोन तक जाती थी, लेकिन लास्ट जोन में जाके वो किल्स निकालती थी और उनका गेम प्ले काफी ज्यादा, मतलब सीजन फोर स्टार्ट होते ही इस बार drs गेमिंग ने यहां पर बता दिया है सबको, इस बार की जो drs गेमिंग है ये इंप्रूव होके आई है, ये सबको यहां पर इस बार बहुत ही ज्यादा चैलेंज देने वाली है। गाइस मैं आपको बता रहा हूं, मीरामार की फाइट थी, अगर मेरे को याद हो आर थ्री डी और सील को यहां पर घुस के मारा है drs गेमिंग ने। प्लस अगर मैं बात करूं आपका जो आपका पहला मैच जो आपकी स्क्रीन के सामने आ रहा है, यहां पर भी घुस के मारा है। मतलब जहां पर लेट रोटेशंस दे रही है वहां पे लेट रोटेशंस दे रही है अकॉर्डिंग टू the situations, जहां पे कंपाउंड पे जाके फाइट लेनी है वहां पे फाइट ले रही है जहां पे नीड है। और गाइस बहुत ही अच्छा वाला गेम प्ले देखने को मिल रहा है, स्पेशली अगर मैं बात करूं आईजीएल, स्पेशली अगर बात करें यहाँ पे असॉल्टर्स की तरफ से, स्पेशली अगर हम यहाँ बात करें सारे के सारे प्लेयर्स यहाँ पे बहुत ही अच्छा हमको गेम प्ले देखने को मिल रहा है। तो drs गेमिंग एक के ऊपर एक एनालिसिस मैं हमेशा से बोलता हूं, अभी drs गेमिंग अच्छा परफॉर्म कर रही है, लोग उनके साथ होंगे, लेकिन कभी भी अगर हल्के से भी अगर आगे जाके, क्योंकि drs गेमिंग अगर थोड़ा सा डाउन हो जाए, जैसे pubg वाली sport is all about unpredictability, तो वही लोग यहाँ पे हेट देना स्टार्ट कर देंगे। आप कमेंट करके जरूर बता दो कितने बजे वीडियो डालनी है drs गेमिंग के एनालिसिस के ऊपर कमेंट पे। तो गाइस सेकंड यहाँ पर हम बात करने वाले हैं पाकिस्तान रीजन की टीम्स के बारे में। तो गाइस मैं सबसे पहले बात करने वाला हूँ Team i8 के बारे में। तो सिर्फ Team i8 के बारे में जैसा आप सभी को पता है, डोमिनेटिव टीम है, अग्रेसिव टीम है फ्रॉम पाकिस्तान रीजन, और काफी ज्यादा लोग यहाँ पे फर्स्ट डे पे एक्सपेक्ट कर रहे थे कि आपको i8 से बहुत अच्छी चीजें देखने को मिलेगी, लेकिन यहाँ पे i8 team की वैसी परफॉर्मेंस नहीं रह पाई है जो डोमिनेटिव गेम प्ले देखना चाहते थे। लेकिन मैं बोलूंगा सब्र करो गाइस, ये सिर्फ डे वन के बेसिस पे मैं आपको सारी चीजें बता रहा हूं।
स्टिल हमारे पास यहाँ पर पूरी की पूरी जर्नी बची है, अभी तो हमारा वीक वन स्टार्ट हुआ है। बस यहाँ पे टीम्स को मोस्टली क्या करना है, अपने आप को टॉप सिक्सटीन में लाना है ताकि वो आपका सुपर वीकेंड खेल सके। बस ये चीज है यहाँ पर जो मेन है। और बाकी अगर बात करूं अभी डे वन पे किसी भी टीम को यहाँ पे जज मत करना, जस्ट एट डे वन है। जो भी चीजें मैं बता रहा हूँ डे वन के बेसिस बता रहा हूँ। अगर आई एट की बात करें, लैग करते हुए नजर आई फाइट्स में। अगर मैं बात करूं जो पहला मैच था वहां पे फाइट थी, काफी अच्छे तीन एंगल से जकड़ लिया था बबलू के साथ, उनकी वहां पर फाइट हो रही थी। लेकिन अगर बात करें फाइट अंगेज करते टाइम बहुत अच्छे नॉक्स भी निकाले, लेकिन जब वो पूरी करने गए फाइट वहां पर वो फाइट क्लियर नहीं हो पाई। और काफी काफी सारे अगर मैं बात करूं यहाँ पे दूसरी जो टीम के बारे में हम बात करने वाले हैं Zeus स्पोर्ट के बारे में। Zeus स्पोर्ट के प्लेयर भी काफी बार ऑफ गार्ड में पकड़े जा रहे थे, ऐसा मैंने फर्स्ट टाइम देखा है। सीजन फोर में कुछ अलग ही चीजें देखने को मिल रही है। DRS Zeus की तरह खेल रही थी अगर मैं बात करूं, और बात करें Zeus की तो होप करते हैं Zeus भी कमबैक करेगी। डे टू आप सभी को पता है Zeus भी कमबैक करने पे बिलीव रखती है, आई एट भी होप करते हैं आज के दिन कमबैक करेगी। अगर बात करें अदर टीम्स की, कौन कौन सी टीम कैसे कैसे खेली है, अब बात कर ले आते हैं Overall Standings में जो आपकी स्क्रीन के सामने आ रही है। It is the overall standing जो हमारे पांच मैच खत्म होने के बाद हुई है। तो DRS गेमिंग जैसे मैंने आप सभी को बताया। और गाइस अगर मैं बात करूं फर्स्ट डे पे नेपाल लीजन की टीम का काफी अच्छा डोमिनेटिव गेम प्ले हमको देखने को मिला। आउट ऑफ टेन टीम यहाँ पे सिक्स टीम आपको नेपाल लीजन के दिखने वाली है, इससे आप अंदाजा लगा सकते हो। सेकंड नंबर पे विजिज द वाइब्स, जैसा आप सभी को पता है चैंपियन टीम है और यहाँ पर भी काफी अच्छा डोमिनेटिव हमको देखने को मिल रहा है। इसके बाद स्टॉलवर्ट की टीम देखने को मिल रही है हमको थर्ड पोजीशन पे, जो आपको पता है एस्ट्रा अकेडमी की टीम है, मंगोलिया रीजन की टीम है। Then train to kill देखेंगे आप, सील स्पोर्ट डाटा गए। और अगर मैं बात करूं ना पॉइंट्स की, तो आप देख सकते हो सेकंड टीम से लेके अगर आप यहां पर जाओगे ना आपके टॉप सेवन तक तो सबके पॉइंट सेम है, 51, 50, 47, 47, कोई भी टीम आ सकती है, अनप्रेडिक्टेबल चीज है pubg mobile. और इसके बाद अगर हम बात करें देखेंगे आप डेड आई देखेंगे, then vibes sport की टीम है, एट पे फ्यूचर स्टेशन की टीम है, then ruthless and S nine की टीम आपको टेंथ पोजीशन में देखने वाली है। टॉप टेन टीम है। अगर बात करें अपने बॉटम चार्ट की, here it is. अगर बात करें इलेवेंथ पोजीशन पे हाई वोल्टेज है और Zeus स्पोर्ट शॉकिंगली आपको ट्वेल्थ पोजीशन पे दिखने वाली है डे वन खत्म होने के बाद। लेकिन अभी डे टू बताया और आज के दिन का इस बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है टीम्स के लिए। पहले ही बता देता हूं क्यों इंपॉर्टेंट होगा। टॉप सिक्सटीन में आना है, जो टीम यहाँ पे टॉप सिक्सटीन में नहीं आएगी सुपर वीकेंड नहीं खेल पाएगी, और जो सुपर वीकेंड नहीं खेल पाएगी उसका नुकसान तो एक टीम को ऐसा होगा जो टॉप रैंक पे चली होगी रेस टू pmgc में, उनके पॉइंट्स एडअप नहीं होंगे। सेकेंडली PMPL फाइनल्स में जाने के लिए दिक्कतें बढ़ सकती है। अगर बात करें Zeus, उसके बाद पीएनक्यू दिखने वाली है, आर थ्री डी टीम आपको दिखने वाली है। आज इंशाल्लाह कमबैक करने की उम्मीद रखते हैं हम आर थ्री डी से, हम रखते हैं उम्मीद ए वन ई स्पोर्ट अच्छा कमबैक करेगी, आई एट अच्छा कमबैक करेगी, बबलू अच्छा कमबैक करेगी। आज के दिन पे देखने लायक रहेगा ये टीम पे और मुझे लग रहा है कि कहीं ना कहीं कमबैक कर सकती है। इसके बाद आपको वेनम लेजेंड्स दिखने वाली है, सेवन सीज एंड पैराडॉक्स की टीम। और गाइज यहां पर अगर बात करें पैराडॉक्स की तो आपको पता है एज अंडरडॉग टीम आई थी वाइल्ड कार्ड से, तो यहां पर थोड़ा सा अगर हम देखें तो यहां पर परफॉर्म करने में थोड़ी सी फर्स्ट डे दिक्कत आई क्योंकि न्यू टीम्स है, ढलने में थोड़ा टाइम लगता है। होप करते हैं टीम जल्दी से जल्दी ढले, सेवन सीज वेनम भी जल्दी से कमबैक करे। एक बार गाइज अपने कमेंट करके जरूर बताना आपकी फेवरेट टीम कौन सी है और किसको सपोर्ट कर रहे हो, क्या लग रहा है आज के दिन आई एट बबलू करेगी कमबैक, एक बार आपसे मैं पूछना चाहूंगा तो एक बार कमेंट करके जरूर बताना। इसके अलावा अगर बात करें पांच मैच हुए थे हमारे, उसकी डे समरी आपकी स्क्रीन के सामने आ रही है जिसमें दो चिकन डिनर आपके देखने वाले DRS गेमिंग के, then stalwart vibes and ruthless.
आपको मतलब अगर आप देखेंगे चार चिकन डिनर आपको नेपाल रीजन की टीम के दिखने वाले, एक मंगोलिया रीजन का चिकन डिनर अगर हम डे वन की बात करें। इसके अलावा किल बॉर्डर पे भी आपको गैल्जन दिखने वाले DRS गेमिंग के सेकंड पे देखेंगे आप किला, फ्रैंकी, एजे एंड किलर। तो किल लीडर बोर्ड पे भी यहाँ पे नेपाल रीजन की टीम के प्लेयर्स यहाँ पर हमको हावी होते हुए नजर आ रहे हैं। तो गाइस डे टू में कितना ज्यादा चेंज आएगा, PUBG mobile is all about unpredictability, एक बार कमेंट करके नीचे जरूर बताना आप लोगों ने। और आज की वीडियो के लिए इतना ही। और फर्स्ट ऑफ ऑल मेरा लास्ट में आपसे क्वेश्चन जरूर रहने वाला है कि किस टीम को यहाँ पर आप सोच रहे हो कि आज अच्छा कमबैक करेगी, कौन सी टीम आप फर्स्ट पोजीशन पर रहेगी, क्या वो DRS गेमिंग ही रहने वाली है, क्या जो अदर टीम्स आएगी यहाँ पर वो यहाँ पर टेक ओवर करने वाली है DRS गेमिंग को। गाइस एक बार कमेंट करके नीचे जरूर बताना आप लोगों ने ये चीजों को। और एनालिसिस वीडियो कब चाहिए, कौन सी टीम पे चाहिए आप बता सकते हैं। इसके बाद अगर हम बात करेंगे i8 स्पोर्ट और बबलू और वैनम, ये भी सारी टीम जो अच्छा से कमबैक करे। तो गाइस आज की वीडियो के लिए इतना ही। Till then stay safe, thousand likes जल्दी से करा दो।